हेलो टू ऑल, और आप सभी का स्वागत है fabulous edu SSC के यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं हूं श्याम और मैं आपका मैथ का टीचर आपको समझाने आया हूं आज ग्राफ। बहुत सारे दोस्तों ने हमसे बोला कि सर आप प्लीज़ हमें ग्राफ समझाइए, ये जो ग्राफ का टॉपिक है ना, ये समझना है कि क्या दिक्कत है इसमें, क्यों ये चीज़ें हमें परेशान करते हैं, किस तरह की। दोस्तों क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब चल रही है, मुझे एक्चुअली में जैसा कि मैंने दोस्तों को बताया अभी कि डेंगू हो गया है, तो डेंगू होने के कारण क्या है, मैं बहुत ज़्यादा वीकनेस है, चीज़ें मैं कर नहीं पा रहा, इसलिए मैं अपनी क्लासेस रेगुलर ले नहीं पा रहा। लेकिन मैं यकीन मानिए आपकी क्लास का नुकसान नहीं होगा। हमारे जैसे दिवाली पे भी बहुत सारे संदेश आए दोस्तों के, उन्होंने चीज़ें बताई कि सर आप जल्दी ठीक हो जाइए, हो जाए, मुझे बहुत अच्छा लगा। तो उसी पे क्या एक रिक्वेस्ट थी कि सर ग्राफ आप कंप्लीट करवा दीजिए तो बहुत आसान हो जाए हमारे लिए। तो आज इस ग्राफ वाले टॉपिक को देखेंगे, लेकिन दोस्तों दो तरीके से ग्राफ को समझा जा सकता है। ग्राफ के मेनली दो तरीके के सवाल आते हैं। एक तो क्या है, आपका एक ग्राफ बना बना आता है ना, <clears throat> ऐसा बना बनाया हुआ आएगा, बार ग्राफ जैसे कहते हैं। और दूसरा क्या है कि आपका पाई चार्ट आता है। तो मैं आज आपको ये पाई चार्ट वाले सवाल लेके आया हूं। जो भी ये पाई चार्ट है ना, एक वृत्त में आपका बना के रखा होगा। दूसरी बात यह है कि आपको सवाल समझाने के लिए मैंने इसमें अच्छे से सवाल डाले हुए हैं, बहुत अच्छे, लेकिन वो सवाल क्या है दोस्तों, हमको इंग्लिश में ही मिल पाए। लेकिन आप घबराइएगा नहीं, मैं आपको हर सवाल का हिंदी बताऊंगा और आप उसके हिसाब से कीजिए, और जो स्टूडेंट इंग्लिश के हैं वो तो उसे आराम से कर ही सकते हैं। अब आज हम देखने वाले हैं क्या ये, और कल देखेंगे हम ये वाले ग्राफ की कैसे करते हैं। इस चैप्टर को समझने के लिए सबसे पहले जो जरूरी होता है, मैंने क्या कहा, आपको एवरेज अच्छे से आना चाहिए, आपको रेशियो का टॉपिक अच्छे से पता होना चाहिए, है ना, औसत पता होना चाहिए, अनुपात पता होना चाहिए, और साथ में आपको पता होना चाहिए प्रतिशत। और ये सारे टॉपिक दोस्तों मैंने अच्छे से आपको करवा दिए हैं, इसलिए आप प्लीज गो थ्रू हो जाइए। अब बिना किसी डिले के चलिए हम अपनी जो चीज़ें हैं वो अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज हमारी ग्राफ की पहली क्लास है, अगली क्लास कल होगी, जिसमें आप लोगों को सवाल में कोई डिफिकल्टी नहीं आएगी। तो पहला सवाल दोस्तों आप सभी के स्क्रीन पर ये रहा है ना। अब समझते हैं इसको, सवाल क्या कह रहा है। लेकिन समझिए दोस्तों, आपको कभी भी ये चार्ट देगा ना, ग्राफ देगा सर्कल फॉर्म में बनाकर, तो दोस्तों बात समझना, एक बार तो आपको ये प्रतिशत के फॉर्म में दे देगा, है ना, जैसा यहां दिख रहा है, यहाँ बीस प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, तेईस प्रतिशत, अच्छे से दिख रहा है आप सबको, है ना। मैं कलर बदल देता हूं, तो जिससे आपको क्या है थोड़ा और आसानी से समझ में आए, है ना। ये <clears throat> पंद्रह प्रतिशत, ये दस प्रतिशत, है ना, तेईस प्रतिशत। तो सवाल पहला क्या है, हमें समझना ये है कि एक बात तो ये वो कि जब भी आपको बीच में ये प्रतिशत दे कि ये तुम्हारा दस प्रतिशत है, ये तुम्हारा बीस प्रतिशत है, तो एक बार आप लोग काउंट जरूर कर लीजिए कि टोटल प्रतिशत क्या सौ परसेंट हो रहा है क्या, ठीक है। तो देखो बीस प्रतिशत मैं इसको देख रहा हूं, यहां पे बीस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट तो टोटल देखा जाएगा तो बीस परसेंट, पांच परसेंट, पच्चीस परसेंट, ये पूरा मिला के दोस्तों पच्चीस, देखो जो सबको का सब लिख दे रहा हूं मैं एक बार चेक करने के लिए आप लोगों के लिए। तो यहां पे है क्या, बीस परसेंट है, साथ में मेरा पंद्रह परसेंट है, फिर साथ में मेरा तेईस परसेंट है, फिर साथ में मेरा दस परसेंट है, फिर मेरा पंद्रह परसेंट है, फिर बारह परसेंट है, ये लिखा नहीं गया, फिर आपका पांच परसेंट है। ये पूरा परसेंटेज मिला के हो गया। तो बीस, पंद्रह, पैंतीस, पैंतीस और ये हो गया ट्वेंटी थ्री आपका fifty seven, fifty seven, ten, sixty seven, sixty seven और ये हो गया आपका sixty seven plus fifty two, eighty two, eighty two और एटी फोर और ये फाइव, कहीं कुछ गड़बड़ करें दोस्तों। अच्छा हाँ, ये सिक्सटी सेवन है, सिक्सटी एट था। तो ये आपका पूरा मिला के हमारा हंड्रेड परसेंट हो रहा है। इसका मतलब इसकी जो टोटल परसेंटेज है सौ परसेंट है। अब आप सवाल को समझ के कीजिए, प्रतिशत का इस्तेमाल होगा इसमें और कुछ नहीं। अब इसने बोला है if the total amount of spend amount spend during the year 1998, मतलब 1998 में अगर कुल पैसे का खर्च छियालीस हजार था तो बताओ खाने पे कितना खर्चा हुआ। तो दोस्तों आप समझो, ये पूरा का पूरा जो आपको ग्राफ बना के दिया है, चार्ट बना के दिया है, ये बना के दिया है प्रतिशत का, ठीक है, कितना प्रतिशत खर्चा हो रहा है। तो आपसे पूछा कि खाने पे कितना खर्चा हुआ है, तो आप देखिए दोस्तों खाने पे जाइए, देखिए खाने वाला ये सेगमेंट है, ये बिल्कुल सेगमेंट है, ठीक है, खाने वाला हमारा ये सेगमेंट खाने का है, और खाने पे कितना खर्चा हुआ है तेईस परसेंट। तो अगर टोटल हंड्रेड परसेंट की वैल्यू कितनी है दोस्तों छियालीस सौ, तो आपको पता है हंड्रेड परसेंट की वैल्यू है आपकी छियालीस सौ, सौ नहीं सॉरी हजार। तो आपको बताना है फूड का, फूड तो है भाई मेरा तेईस परसेंट, तो तेईस परसेंट की कितनी होगी, तो बस कुछ नहीं, छियालीस हजार को आप लोग सौ से डिवाइड कर दीजिए और आप ट्वेंटी थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जीरो से जीरो कटा, Twenty three into forty six, आप एन डिजिट से अंदाजा निकाल लीजिए। देखिए थ्री इंटू में सिक्स, अट्ठारह आएगा, अट्ठारह वाला एक ही ऑप्शन बचता है, ठीक है, नहीं तो आप कर लीजिए, <clears throat> जिसको करना है तो कर भी सकता है भाई। 460 को 23 से मल्टीप्लाई करना है, तो ये हो गया आपका जीरो, अट्ठारह का आठ, कैरी ऑन वन, थ्री फोर, फोर जा <clears throat> ट्वेल्व, और ये हो गया आपका थर्टीन, और यहाँ पे zero two, carry on one, eight और नाइन, ठीक है, आपका देखो zero eight five one zero five eight आ गया, तो मेरा ऑप्शन टू सही आंसर हो गया। <clears throat> तो समझना इसमें इतना ही है। देखो दोस्तों मेरी थोड़ी तबीयत गड़बड़ है तो इसलिए हो सकता है कि मेरी आवाज़ थोड़ी सी अलग सी हो, लेकिन आप समझदार हैं, आप लोग अच्छे समझ जाएंगे इसको, इसलिए मैं समझाना चाहता हूँ कि हमें देखना ये है कि जो बोला गया, देखो पाई चार्ट ग्राफ में कोई दिक्कत नहीं आती, जो भी बोला गया उसी को देखो, वही चीज आपके सामने। ग्राफ बहुत ही आसान टॉपिक होता है दोस्तों, ठीक है, जिसे आप लोग कर सकते हैं। तो ये तो आपने देख लिया है ना, अच्छे से समझ लिया। अब प्रतिशत, अब इस देखो मैंने पूरा मिटा दिया है, अब इसको आप लोग खुद ही अटेम्प्ट कीजिएगा। अब अगले सवाल पे चलते हैं हम, है ना। अगले सवाल, दूसरा सवाल है ये, और आप सबकी स्क्रीन पर आपको कहा गया है कि अगर total amount, if the total amount spend was 46,000, यहां पे बोला गया कि अगर पूरा खर्चा 46,000 का हुआ है तो आपसे पूछा गया है how much was spend on clothing and housing together, मतलब कपड़ों और घर पे दोनों को मिला के कितना खर्चा आया। तो पहले तो समझना है आपको कि कपड़ों और घर को मिला के खर्चा है कहां। कपड़े वाला पार्ट देखो दोस्तों, ये आया कपड़ा और घर हाउसिंग ये आया, दोनों को मिला के कितना है, कपड़े पे हुआ है मेरा 10%, हाउसिंग पे हुआ है मेरा 15%, मतलब दोनों को मिला के हो गया मेरा 25%, ठीक है, 25% पूरा खर्चा हुआ है। और टोटल खर्चा जो ये बता रहा है वो कह रहा है कि 46,000 है जी, ठीक है। तो आपको क्या है, टोटल क्लोथिंग पे और हाउसिंग पे दोनों खर्चा मिला के कितना हुआ है, 25%। तो 25% किसका, 46 होगा, 25% किसका, 46,000 का। तो वैसे भी कर सकते हो, 100% की वैल्यू है 46,000, तो 25 से कितनी होगी, नहीं तो 25% निकाल दो 46,000 का, बात वो भी वैसी ही है। देखो ये एक कटेगा एक से, ये कटेगा चार से, चार कटा एक से, एक एक पाँच जीरो, <clears throat> ठीक है, चार से कटा तो एक, फिर आपका एक एक पाँच जीरो जीरो, ग्यारह हजार पाँच सौ। तो ग्यारह हजार पाँच सौ दोस्तों ये आ गया आपका सही जवाब, ठीक है। तो मैं इसको एक बार मिटा देता हूं ताकि आप लोग समझ सकें। अब इस सवाल को आप लोग खुद अटेम्प्ट कीजिए, सवाल बिल्कुल क्लियर है आप सभी के सामने, है ना। तो डाटा वही था, अब सेम डाटा पे उसने सवाल <clears throat> दूसरा बनाया। डाटा क्या है? सेम डाटा है आपका, वही चीज, ठीक है। देखो क्योंकि जब भी आता है ना तो आप लोगों को हो सकता है एक पूछे दो पूछे, मैंने क्या सेम डाटा पे सवाल लेके क्लियर, क्लियर कर रखे हैं। अब इसने बोला the ratio of total amount of money spend on housing to that of spend on education, मतलब जो आपको बताना है अनुपात उस पूरे कुल खर्चे का जो कि खर्चा हुआ है हाउसिंग पे, घर पे, और दूसरा खर्चा हुआ है एजुकेशन पे। तो दोस्तों आपको यहां पे देखो टोटल खर्चा नहीं दिया हुआ, लेकिन आपको हाउसिंग का पता है हाउसिंग पे कितना प्रतिशत खर्चा हुआ है। देखो हाउसिंग ये रहा, हाउसिंग पे पंद्रह परसेंट, तो हाउसिंग पे भाई मेरा जो भी खर्चा था उसका पंद्रह परसेंट हुआ है। एजुकेशन देखो, अब एजुकेशन ढूंढो, ये देखो यहां पे एजुकेशन, एजुकेशन पे कितना हुआ है भाई बारह परसेंट, ठीक है। अब ये परसेंट किसी का भी हो, टोटल अमाउंट आपको नहीं दे रखा, मान लो एक्स है नहीं है, लेकिन आपको निकालना तो अनुपात ही है ना, तो बस अनुपात ही निकाल दो, तो कुछ नहीं, ये पंद्रह अनुपात बारह है और पंद्रह अनुपात बारह जैसा कि मैंने आपको अनुपात की क्लास में करवाया था। देखिए अगर आपने क्लास नहीं की है तो मैं कहूंगा जाके क्लास कर लीजिए, चीजें आराम से समझ में आ जाएंगी आपको, ठीक है। तो अब ये क्या पंद्रह और बारह का अनुपात ही है, तो सीधे अब देखो तीन से कटेगा तो तीन से कटेगा तो ये चार, तीन से कटेगा तो ये पांच, तो हमारा उत्तर क्या आ गया पांच अनुपात चार हो गया आसानी से, ठीक है, पांच अनुपात चार, ऑप्शन नंबर दो। अब मैं इसको फिर से एक बार मिटा रहा हूं ताकि आप लोग इसे अटेम्प्ट कर सको, ठीक है। देखो दोस्तों मैं एक बार समझाने के बाद मिटा जरूर दूंगा ताकि आप लोग उसे अटेम्प्ट कर दो, अटेम्प्ट करोगे तभी करोगे। अब ये एक सवाल खुद कीजिए, ठीक है। ये तो बड़ा ही सटीक और बहुत ही सिंपल सा सवाल है। सवाल ये कहता है the graph shows that the maximum amount was spent on, मतलब ये जो आपका ग्राफ है ये क्या कह रहा है, ये ये कह रहा है कि सबसे ज्यादा खर्चा किस पे हुआ है। सवाल ये है सबसे ज्यादा खर्चा किस पे हुआ है। अरे भाई तो सबसे ज्यादा खर्चा किस पे होगा, जिस पे सबसे ज्यादा प्रतिशत है। तो देखो प्रतिशत देखो, हाउसिंग पे कितना है, हाउसिंग पे है ना, हाउसिंग पे तुम लोग प्रतिशत देखो तो हाउसिंग पे तो मेरा पंद्रह परसेंट है, क्लोथिंग पे दस परसेंट है। देखो फूड पे कितना है तेईस परसेंट, तेईस परसेंट से ज्यादा कहीं खर्चा हुआ है क्या, पंद्रह बीस नहीं, कहीं नहीं। तो सबसे ज्यादा खर्चा किस पे, खाने पे हो रहा है, तो फूड पे। तो क्या करोगे, फूड ऑप्शन मार दोगे, करेक्ट ऑप्शन है ना। तो देखो इसलिए मैंने कहता हूं ग्राफ कभी मुश्किल था ही नहीं, कभी हो सकता भी नहीं था, है ना। आप लोगों को ये हो, और जिसको मुझे देखना है, अच्छा रुको यार अपने आप को भी दिखाया जाए, है ना, आखिर हम करवा रहे हैं आप लोगों को, अच्छे समझ में आना चाहिए, है ना। बिल्कुल सेंटर में हो जाऊं क्या, ना ना, ना यहाँ ठीक रहेगा, ठीक है। <clears throat> तो अब आपको क्लियर है, बहुत अच्छे से आ गया है ना। तो अब आपको क्या है, ये हो गया, अब मिटाता हूं, अब आपको बताना है अगला सवाल, और ये हो गया। तो अब आपको ये जब सवाल हो गया तो अब आप इसको सॉल्व कर दीजिए, अगला सवाल हम करेंगे, अगले इस पे आते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप सबके सामने ये प्रेजेंट है। अब इसमें क्या कहा गया कि if the total expenditure of the family for the year 1998, मतलब उन्नीस सौ नाइनटीन नाइनटी एट समझ लो यार दोस्तों, ठीक है, 1998 में उस परिवार का पूरा खर्चा अगर छियालीस हजार था, जब हर जगह छियालीस हजार ही दे रहा है तो क्यों बार बार बता रहा है, ठीक है। अगर पूरा खर्चा छियालीस हजार, एक तो इंक बदलूं मैं इसकी, हाँ इंक मजेदार नहीं आ रही, अब सही है, पीली पीली पीली, अरे यार कहाँ हिल जाते हो तुम भी, ब्लैक ही ठीक है। अगर पूरा खर्चा छियालीस हजार का है तो पूछा है कि फैमिली ने कितना पैसा बचाया। पैसा बचाया तो आपको देखना पड़ेगा बचाया हुआ पैसा है कहाँ, यहाँ देखो सेविंग, ठीक है, सेविंग दिख रहा है आपको दोस्तों, है ना, ये रहा सेविंग, कितना है पंद्रह परसेंट। तो सेल जो आपकी फैमिली है ये, इस फैमिली ने दोस्तों आपके बचाए हैं पंद्रह परसेंट रुपए। तो पंद्रह परसेंट रुपए जो बचाए हैं आपके, तो पंद्रह परसेंट किसके, अरे टोटल के ही तो, पूरा का पूरा तो ये आपका सौ प्रतिशत है, तो सौ प्रतिशत की वैल्यू है छियालीस हजार, तो पंद्रह प्रतिशत निकालनी है आपको, है ना, तो पंद्रह प्रतिशत निकाल दीजिए। तो क्या है, कुछ नहीं, पंद्रह प्रतिशत किसका, छियालीस हजार का, ये आप कर दीजिए। इतना सा करना था, जीरो से जीरो काट दो, ठीक है, पंद्रह को इससे गुना करो, <clears throat> फिफ्टीन, ऐसा करो चार सौ साठ, चार हजार छः सौ में तेईस सौ जोड़ दो, वही आ जाएगा आपका, ठीक है, चार सौ साठ चार हजार में हम्म तेईस सौ जोड़ दो, छः नौ डबल जीरो है कहीं पे, अरे ये रहा, हो गया आंसर। देखो अगर आपको पकड़ना भी हो, पकड़ना क्या, देखो <clears throat> पंद्रह परसेंट ना, दस परसेंट बीस परसेंट से कम, ठीक है, चार हजार छियालीस सौ का दस परसेंट कितना होता है हमारा दोस्तों, छियालीस सौ, तो नौ हजार दो सौ से तो कम होना चाहिए था, नौ हजार दो सौ से कम क्या है, पंद्रह हजार है नहीं, अरे ये भी बच गया, ये बच गया, कोई नहीं, आपको देख लिया पंद्रह परसेंट निकालना है हमें, तो आप लोग सीधे यहीं से निकाल सकते हैं आराम से, आप लोगों को <clears throat> आंसर आ जाएगा। <clears throat> थोड़ी तकलीफ है, दिक्कत है, कोई नहीं। अब अपने दोस्तों के साथ सवाल करते हुए अगले सवाल पे आते हैं। देखो इस डाटा के बहुत सारे सवाल हो गए, अब एक दूसरा डाटा लेते हैं। <clears throat> अब देखो दोस्तों ये डाटा क्या है, एंगल पे है। मैं यहां समझाना आपको क्या चाहता हूं, समझाना ये चाहता हूं, पहले समझो कि कभी भी वो अगर आपको सर्कल दे, प्रतिशत दे तो देखना है हंड्रेड परसेंट, अगर प्रतिशत नहीं दे तो, तो एक बात समझो, ये अगर आप इसको एक सर्कल की तरह समझो, वृत्त की तरह समझो, तो बताओ ये सेंटर पे जानते हो कौन कितना बनाता है। ये अगर यहां से शुरू होता है, याद है आप लोगों को, तो ये नब्बे डिग्री बना, ठीक है, और ये फिर घूम के आया तो कितना, ये नब्बे डिग्री और ये भी मेरा नब्बे डिग्री, और फिर ये तुम्हारा घूम के और आया तो ये भी मेरा नब्बे डिग्री, और फिर ये घूम के आया तो ये भी मेरा नब्बे डिग्री। समझना क्या है कि एक अगर मेरा सर्कल होता है, एक अगर मेरा वृत्त है, तो वो केंद्र पे आपका कुल मिला के तीन सौ साठ डिग्री बनाता है। और यही दोस्तों तीन सौ साठ डिग्री अगर प्रतिशत में अगर दिखाए कोई, प्रतिशत में जैसे जैसे अभी अभी हमने देखा, तो क्या यही तीन सौ साठ डिग्री मेरा सौ प्रतिशत के बराबर होता है। ठीक है, आपको समझना यह है कि ये जो मेरा सौ प्रतिशत है ये एक्चुअल में तीन सौ साठ डिग्री के बराबर होगा, अगर डिग्री में वैल्यू लेके कोई जा रहा है, अगर उसकी बात कर रहा है तो। <clears throat> हो गया, ठीक है, <clears throat> तीन सौ साठ डिग्री आपका सौ प्रतिशत के बराबर होगा। तो चलो अब समझना क्या है, यहां पे देखिए, यहां पे इसने प्रतिशत परसेंटेज दे रखा है, लेकिन पूछा है डिग्री। समझना क्या है कि भाई तीन सौ साठ डिग्री जो है वो सौ प्रतिशत के बराबर है। अब इसी को समझते हैं, शुरू से सवाल करते हैं। <clears throat> उसने बोला केंद्रीय कोण क्या होगा पेपर कॉस्ट का। पेपर कॉस्ट पहले ढूंढो, पेपर कॉस्ट क्या है हमारा, पेपर कॉस्ट है ये कितना है दस डिग्री, कितना है दस डिग्री नहीं सॉरी दस प्रतिशत। ठीक है, अब हम जानते हैं कि भाई ये पूरा का पूरा कोणा कितना डिग्री का है, तीन सौ साठ डिग्री। तो मेरा सौ प्रतिशत जो होता है वो होता है तीन सौ साठ डिग्री के बराबर। तो मेरा दस प्रतिशत चाहिए मुझे, तो सौ प्रतिशत तीन सौ साठ डिग्री के बराबर, तो दस प्रतिशत कितना होगा दोस्तों, तीन सौ साठ बटे में सौ इंटू में दस, खत्म। कितना आ गया आपका उत्तर, छत्तीस, छत्तीस डिग्री होना चाहिए। तो अगर उसने बोला पेपर कॉस्ट जो ये है एंगल कितना डिग्री बनाना था, अरे दस प्रतिशत, तीन सौ साठ का दस प्रतिशत निकाल देना था, आंसर वहीं पे आ जाता। तो ये हो गया आपका थर्टी सिक्स डिग्री वाला उत्तर, बिल्कुल सही हो गया। <clears throat> ठीक है, अच्छा आपको पढ़ना हो तो आप लोग ये पढ़ सकते हैं, रुक जाओ, ये मैं हटा दूं अपने आप को, फ्रंट में आ गया। इसमें बोला है कि the percentage expenses on various items during book production sale, ठीक है, कि कोई किताब जब बेची जाती है तो उस पर कितना खर्चा किसी किस चीज़ का आता है, उससे रिलेटेड ये सारी बातें उन्होंने कर रखी थी और समझा रखी थी, है ना। क्लियर हो गया आप लोगों को? चलो ये हो गया। तो अब आप लोग इसको कर सकते हैं, अटेम्प्ट कीजिए। अगला सवाल मैं देखता हूं। हाँ <clears throat> अब देखो द परसेंटेज एक्सपेंडिचर देख रखा है आपको। अच्छा देखो पढ़ लो एक बार ना, एक बार डाटा को पढ़ ले जरूर लिया करो कि प्रिंटिंग कॉस्ट में पैंतीस परसेंट है, बाइंडिंग और कटिंग चार्जेस लगता है वो अट्ठारह परसेंट का लगता है, एडवर्टाइजमेंट चार्जेस जो होता है वो अट्ठारह परसेंट लगता है, रॉयल्टी पंद्रह परसेंट लगती है, मिसलेनियस एक्सपेंसेस मतलब ऐसी दूसरी जो खर्चे होते हैं वो चार परसेंट है आपके, पेपर कॉस्ट है आपका दस परसेंट। अब उसने बोला अगर प्रिंटिंग कॉस्ट सत्रह हजार पांच सौ रुपए का है तो रॉयल्टी कितने की होगी। प्रिंटिंग कॉस्ट कहाँ दे रखा है, ये देखा प्रिंटिंग कॉस्ट। अब प्रिंटिंग कॉस्ट आप डाटा देखो कितने हैं दोस्तों, पैंतीस परसेंट। तो क्या जो तुम्हारा पैंतीस परसेंट है वो सत्रह हजार पांच सौ के बराबर है? बिल्कुल बराबर है भाई, क्योंकि उसने बोला प्रिंटिंग कॉस्ट सत्रह हजार पांच सौ है, हमने देखा प्रिंटिंग कॉस्ट पैंतीस प्रतिशत है। अब पूछा है कि रॉयल्टी कितनी दोगी, तो रॉयल्टी वाला ढूंढो, रॉयल्टी ये मिल गया मुझे, कितना है पंद्रह परसेंट। तो पंद्रह परसेंट की वैल्यू निकालनी है, पैंतीस परसेंट आपको दे रखा है, पंद्रह परसेंट निकालना है। तो पंद्रह परसेंट क्या होगा दोस्तों, तो क्या करेंगे सत्रह हजार पांच सौ अपॉन में पैंतीस इंटू में पंद्रह, कुछ नहीं बचती अब सिर्फ और सिर्फ आपकी कैलकुलेशन है। पांच से काटता हूं तो ये कटा तीन, पांच से काटता हूं तो ये कटा मेरा सात, सात से काटा <clears throat> तो सेवन टू जा फोर्टीन, फाइव जा थर्टी फाइव, अरे ये तो कट गया बड़े प्यार से, ठीक है, इंटू में ये तो ये कितना तीन है पिचहत्तर सौ, पिचहत्तर सौ आगे पिचहत्तर सौ ऑप्शन ढूंढो, ये रहा पिचहत्तर सौ ऑप्शन है ना। तो क्लियर है ना, आसान है ना, प्रतिशत जैसा है कि नहीं, इसीलिए मैंने कहा प्रतिशत सीख लिया, एवरेज सीख लिया, उन्हीं से चीज़ें हो जाती हैं। अगली क्लास में देखो आप लोगों को इस बार गोल वाले दिखाऊंगा, अगली वाला वाला आपको ग्राफ वाले करके दिखाऊंगा कि कैसे ग्राफ वाले भी आराम से कर सकते हैं। इतना कोई डरने वरने की कोई बात नहीं है, कोई शंका नहीं है। आप लोग ग्राफ से ऐसे डरते थे, देखिए हम दे रहा है दुरुस्त है, लेकिन जिस तरह से ग्राफ को समझा रहे हैं बहुत अच्छे से समझा रहे हैं आप लोगों को ना, पूरा ग्राफ लेके समझा रहे हैं कि कोई दिक्कत आपको नहीं। <clears throat> इसमें कंट्रीब्यूशन अशोक सर का भी है कि वो इस टैब को लेके आए है ना, जिस टैब से आप लोग आराम से चीज़ें कर सकते हैं। हालांकि मैं अपना बोर्ड वाला स्टाइल कभी छोड़ूंगा नहीं, क्योंकि बोर्ड से मुझे लगता है जितना हम मतलब एक साथ होते हैं ना, जिससे लिख के बता पाता हूँ बोर्ड पे, तो उसे ज़्यादा अच्छे समझ पाता है। हालांकि ये कुछ चीज़ें आपको करने के लिए अच्छा है। चलिए ये क्वेश्चन कर लेंगे, अब अगला क्वेश्चन करते हैं, थोड़ा तेज़ी से करते हैं ताकि आप भी चीज़ों को समझ पाए। <clears throat> इसमें बोला गया कि अगर मिसलेनियस एक्सपेंसेस, जो मिसलेनियस खर्चे हैं वो छः हज़ार रुपये हैं, तो how much more are binding and cutting charges than royalty. ठीक है, तो रॉयल्टी से बाइंडिंग और कटिंग चार्जेस कितना ज़्यादा है। ठीक है, एक तो पहले समझो छह हजार रुपये क्या दिया आपको मिसलेनियस एक्सपेंसेस, पहले ढूंढना पड़ेगा मिसलेनियस मतलब चार परसेंट। तो आपको वो कहना चाहता है कि चार परसेंट की वैल्यू है छह हजार, वो यही बता रहा था आपको और कुछ नहीं बता रहा था शुरू में। अब पूछा गया है कि Binding and cutting charges royalty से कितने ज़्यादा है? तो बाइंडिंग एंड कटिंग चार्जेस देखो दोस्तों, बाइंडिंग एंड कटिंग चार्जेस ये रहा, कितना है? अट्ठारह परसेंट। तो ये कितना है? ये है मेरा अट्ठारह परसेंट। अच्छा, और रॉयल्टी कितनी है? रॉयल्टी ढूंढो, रॉयल्टी ये रहा पंद्रह परसेंट, ठीक है, ये है मेरा पंद्रह परसेंट, ठीक है। तो पूछा गया है कि ये इससे कितना ज़्यादा है। अरे भाई कितना है? अट्ठारह तीन पंद्रह से कितना ज़्यादा होता है? तीन परसेंट ही तो ज़्यादा है, ठीक है, तीन परसेंट ज़्यादा है। अब तीन परसेंट की वैल्यू तो निकालनी पड़ेगी, बिना वैल्यू निकाले कहाँ जाओगे, <clears throat> है ना। तो चार परसेंट की वैल्यू है मेरी छः हज़ार, तो तुम्हें तीन परसेंट की वैल्यू पूछी गई है, तो तीन परसेंट की कितनी होगी? अरे यार इससे भी आसान है, पैंतालीस सौ। देखो साफ दिख रहा है मुझे, समझ गए ना, तुम भी तो मेरे छात्र हो, आराम से समझ ही गए होगे क्यों। तीन से करो, ये गया एक से, ये गया पंद्रह सौ से, पंद्रह सौ इंटू में पैंतालीस सौ, पैंतालीस सौ कहाँ है? ये खटा हो गया। <clears throat> देखा आपने, आसान है ना। समझना ये है कि भाई प्रतिशत में देखो, प्रतिशत में अगर एंगल दे रखा हो उसका पूरा तो तीन सौ साठ डिग्री, और क्या, इतना ही होता है। एक बार चेक करना हो तो चेक कर लेना, सब कुछ मिला के आपका सौ परसेंट होना चाहिए, नहीं तो तीन सौ साठ डिग्री होना चाहिए, जो होगा भी। कभी कभी नहीं होगा तो समझ जाना कोई डाटा मिसिंग है या कोई डाटा उन्होंने बताया नहीं जो कि हमें निकालना हो सकता है। चलिए ये भी हो गया। अब पढ़ते हैं आपका। हम्म, अब करना क्या है? The central angle corresponding to sector on printing cost is more than advertisement charges by, मतलब, मतलब ये कहना चाहता है कि जो केंद्रीय कोण बनेगा आपका प्रिंटिंग कॉस्ट का, <clears throat> वो एज एडवर्टाइजमेंट चार्जेस से कितना ज्यादा है। तो पहले प्रिंटिंग कॉस्ट देखो, प्रिंटिंग कॉस्ट बाबू ये मिल गया मुझे पैंतीस परसेंट, ठीक है, ये मिल गया मुझे पैंतीस परसेंट। एडवर्टाइजमेंट चार्जेस देखते हैं, एडवर्टाइजमेंट चार्जेस कितना है बाबू हमारा अट्ठारह परसेंट, ठीक है। तो बताओ प्रिंटिंग कॉस्ट एडवर्टाइजमेंट चार्ज से प्रतिशत में कितना ज़्यादा है? तो पैंतीस में से अट्ठारह अगर मैं घटा दूं तो इतना ज़्यादा है, इसका मतलब ये मेरा सत्रह प्रतिशत ज़्यादा है। लेकिन आपसे पूछा क्या है? आपसे पूछा है केंद्रीय कोण में बताओ कि कितना ज़्यादा है। तो केंद्रीय कोण क्या है? अरे अभी अभी तो हमने समझा कि सर सौ परसेंट का मतलब ही होता है हमारा कोण में बदलोगे तो तीन सौ साठ डिग्री। तो हमें निकालना कितने का है? तो हमें निकालना इन दोनों का अंतर ही तो था, और वो अंतर कितना है? सत्रह प्रतिशत। तो सत्रह प्रतिशत का आप <clears throat> वैल्यू निकाल दो फिर।
तो सत्रह प्रतिशत कितना होगा दोस्तों हमारा, ठीक है। तो क्या है यार, थ्री पॉइंट सिक्स से सत्रह को गुणा कर दो वैसे निकल जाएगा, लेकिन चलो आप लोग हो तो ऐसे करके दिखा दे रहा हूँ, है ना, इंटू में सत्रह, ठीक है। जीरो से जीरो कटा, ये कटेगा पॉइंट आ जाएगा, <clears throat> पॉइंट में तो आएगा ही, सेवन सिक्स फोर्टी टू, पॉइंट देखो ये वाला आंसर आ जाएगा। देखो फास्ट निकालने की कोशिश करो, कैसे ये गया तो पॉइंट, तो क्या कर रहे हो आप लोग, थ्री पॉइंट सिक्स इंटू में सेवनटीन कर रहे हो ना, मतलब सत्रह तीय इक्यावन से ज़्यादा होना चाहिए और चार से कम, है ना, सिक्सटी एट से कम। देखो चार से कम है ना, तो मतलब सिक्सटी एट डिग्री से कम होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, नहीं तो होना चाहिए, आप इसको मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है, आपका आंसर सिक्सटी वन पॉइंट टू आ जाएगा, ठीक है, आ जाएगा। तो, <clears throat> तो आज आराम से हो रहा होगा ना, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही किसी को? क्या उम्मीद करता हूँ बाकी अच्छे से समझ में आ रहा होगा आपको, चीज़ें क्लियर होंगी। चलिए तो ये भी हो गया। अब आगे बढ़ते हैं और सवालों के साथ। अब देखो, the paper cost is approximately what percent of printing cost. जो आपका पेपर कॉस्ट है, पेपर कॉस्ट कहाँ है, हम्म, ये रहा पेपर कॉस्ट। पेपर कॉस्ट आपका प्रिंटिंग कॉस्ट का कितना प्रतिशत है, what percent of printing cost. देखो तो अब इसमें कंफ्यूज मत होना, ऐसा नहीं निकालना कि सर यहाँ पे तो हमें डाटा दिया ही नहीं। समझ लो पेपर कॉस्ट कितना है दस प्रतिशत, प्रिंटिंग कॉस्ट कितना है पैंतीस परसेंट। बस यही समझ लो कि इसका मतलब है ये दस, ठीक है, पेपर कॉस्ट कितना है आपका दस, प्रिंटिंग कॉस्ट कितना है आपका पैंतीस, ठीक है, थर्टी फाइव। तो पेपर कॉस्ट प्रिंटिंग कॉस्ट का कितना is approximately what percent of printing cost, ठीक है। तो कितना भाई, तो ऐसा करो दस कितना प्रिंटिंग कॉस्ट का कितना परसेंट है, प्रिंटिंग कॉस्ट कितना है पैंतीस, तो पैंतीस का दस कितना परसेंट है, बस यही निकालना है, इंटू में सौ कर दो, ठीक है। किससे काटोगे, पाँच से काटोगे, दो बटे में सात। देखो मैंने आपको प्रतिशत बता रखा है, एक बटे सात का मतलब होता है हमारा fourteen point two eight percent होता है ना, है ना, एक बटे सात का। तो ये क्या है मेरा, ये है मेरा दो सौ बटे में सात, मतलब टू बाय सेवन, ठीक है। आप लोग करना है तो मैं डिवाइड करके निकाल लो, नहीं तो मुझे साफ दिख रहा है ये है मेरा twenty eight point five six कुछ होगा, twenty eight point five six है नहीं, पॉइंट सिक्स है, तो मैं इस पे मार दूंगा, ठीक है। नहीं तो आप क्या निकाल लो, ये दो सौ बटे सात डिवाइड करके देख लो यार, twenty eight point five six answer आएगा, <clears throat> ठीक है। तो ये भी हो गया आप लोगों का। अब आगे चलते हैं और सवाल लेता हूं मैं। आ गया मैं सवाल लेके एंगल पे, ठीक है। <clears throat> देखो SSC cgl 2010 का एग्जाम है ये, ठीक है, ताकि आपको और अच्छे से क्लियरिटी से समझ में आएगा। इसमें क्या कहता है, the pie chart given here shows the amount of money spent on various sports by school administration in particular. मतलब कोई, अ, स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है, स्कूल है, संचालन जो करता है संचालक, तो वो कितना खर्चा करता है किस किस खेलों पे, उसको इस पाई चार्ट से उन्होंने दिखा दिया। देखो, देख रहे हो, इस बार एंगल से लिखा है, प्रतिशत नहीं लिखा, इसलिए मैंने सवाल बदल के लिया है कि एंगल पे दे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपको पता ही है 360 डिग्री का मतलब 100% है ना, हमको पता है 360 डिग्री का मतलब होता है 100%, है ना। यहीं से सब चीजें क्लियर हो जाएंगी। आप ये चीज समझ गए ना तो सब के सब समझ गए, इसमें समझना है इसी बात को, ठीक है। तो ये क्या है, if the money spend on football was 9000, मतलब अगर जो खेल फुटबॉल है उस पे 9000 रुपये खर्चा किया गया है, how much more money was spend on hockey than on football. तो हॉकी पे फुटबॉल से कितना ज्यादा पैसा खर्चा किया गया है। अब बात समझो यहां पर, ठीक है। उसने बोला कि फुटबॉल पे कितना स्पेंड किया गया, 9000। फुटबॉल है कहा, ये रहा। तो क्या तुम्हारा जो 45 डिग्री है उसकी वैल्यू कितनी है, 9000 है, ठीक है। अब समझो दूसरा फिर क्या बोल रहा, उसने बोला कि हॉकी पे कितना ज्यादा खर्चा किया गया है फुटबॉल के कंपैरिजन। हॉकी का है, हॉकी है मेरा ये रहा 100। हॉकी पे कितना डिग्री है दोस्तों, 100 डिग्री। फुटबॉल पे कितना है, पच-, 45 डिग्री। तो दोनों का अंतर कितना ज्यादा हुआ भाई, डिग्री में अंतर देखूं तो हॉकी पे है 100 और फुटबॉल पे है 45, तो दोनों का डिग्री में अंतर तो हो गया मेरा 55 डिग्री, लेकिन उसने पैसा पूछा है रुपए में। तो हमें ये पता है कि फुटबॉल पे 45 डिग्री था, तो 45 डिग्री की वैल्यू है मेरी 9000, तो 55 डिग्री की क्या होगी, 55 डिग्री की क्या होगी दोस्तों, 9000 अपॉन में 45 इंटू में 55, है ना। अब सीधे कट जाएगा तो 45 कटा 1 से, ये कटा मेरा 200 से, 200 से कटा तो ये एक एक जीरो, एक एक जीरो तो यही हो गया, और तीन जीरो ग्यारह हजार रुपया हो गया, हो गया ना। तो ये हो गया। यही आपको समझना ये है कि भाई अगर उसने एंगल में दिया तो हम एंगल में लेंगे, अगर उसने हमें परसेंटेज में दिया होता तो हम परसेंटेज में लेते, किसी भी चीज में दिया होता हम किसी चीज में लेंगे। और सवाल लेता हूं मैं आपको, ठीक है, यहीं पे नहीं छोड़ूंगा। इस सवाल को आप खुद ट्राई कीजिए, मैंने मिटा दिया सब कुछ।
चलिए अगला सवाल ये रहा। ये सवाल क्या कहते हैं, <clears throat> if the money spent on football was nine thousand, मतलब अगर जो फुटबॉल पे नौ हजार रुपये खर्च हुए हैं तो बताओ क्रिकेट पे कितना खर्च हुआ है। ठीक है, बिल्कुल सीधा सीधा सटीक। नौ हजार मतलब पैंतालीस डिग्री, तो तुम्हें पता है पैंतालीस डिग्री है ना फुटबॉल पे खर्च हुआ है, लेकिन वो एक्चुअल में नौ हजार के बराबर है। ठीक है, आपसे पूछा गया कि क्रिकेट पे कितना खर्च हुआ है, तो क्रिकेट पे एंगल देखो, एंगल देखो, दिखा एक सौ साठ डिग्री। तो भाई पैंतालीस डिग्री मेरा नौ हजार रुपये था, तो क्रिकेट पे तो एक सौ साठ डिग्री खर्च कर दिया तुमने, बताओ तो क्रिकेट पे इतना ज़्यादा कैसे खर्च कर दिया। तो एक सौ साठ डिग्री की वैल्यू कितनी होगी, तो नौ हजार अपॉन में पैंतालीस इंटू में एक सौ साठ, तो ये कटा एक से, ये कटा रहे फिर से तुम्हारा दो सौ से दो सौ इंटू में तीन हज़ार बत्तीस, तो ये हो गया तीन जीरो बत्तीस हज़ार आ गया जी आंसर, बत्तीस हज़ार रुपया। बत्तीस हज़ार रुपया कहाँ है, पकड़ लो पकड़ लो पकड़ लो, ये पकड़ ले तीसरे नंबर ऑप्शन को। ठीक है, था ना आसान, कुछ मुश्किल लग रहा है नहीं ना? अरे हमसे पढ़ो यार, मजे से पढ़ो आराम से, कोई दिक्कत नहीं आएगी। ग्राफ बहुत आसान टॉपिक था, है ना, वो तो मुझे वक्त नहीं मिल पा रहा था, चीज़ें इस तरह से चल नहीं पा रही थी बताने के, नहीं तो कब का बता देता यार। अब खुद सोचो यार, अगर मैं ये सब बनाने बैठता आप लोगों के उस पर वाइट बोर्ड पे, तो कितनी दिक्कत आती। एक तो वैसे यार है ना, शरीर बहुत वीक हो जाता है डेंगू के बाद एक तो, लेकिन कोई नहीं, आप लोगों का मनोबल है और बने रहे ताकि मैं आप लोगों के लिए हमेशा कार्य करता रहूँ, आप लोग आगे बढ़ते रहें, और जिस दिन जॉब मिलेगी उस दिन तो पार्टी होगी, मज़ेदार पार्टी होगी। <clears throat> चलिए, तो ये क्वेश्चन भी हो गया है ना। एक और सवाल लेता हूँ। देखो घबराना मत, ये सोच के मत डरना कि सर सवाल इस बार हिंदी में लिए, इंग्लिश में लिए हैं, क्योंकि हिंदी में बता रहा हूँ, ठीक है, सबकी बता रहा हूँ। फिर सवाल क्या है, अगर फुटबॉल पे जो पैसे खर्च किए हैं वो नौ हज़ार, सब पे तो नौ हज़ार ही खर्च करवा रहे हैं यार, एक तो बार फुटबॉल पे नौ हज़ार खर्च किए हैं तो total amount on all sports, total पैसा खर्चा हुआ कितना है सारे के सारे। अगर किसी को देखना है तो देख सकता है यहाँ पे, लेकिन तीन सौ साठ डिग्री ही आएगा। देखो एक सौ साठ, ऐसा करो बीस, ये हो गया मेरा एक सौ अस्सी डिग्री, भाई ठीक है, ये एक सौ अस्सी डिग्री हो गया, ये सौ डिग्री, पैंतीस, पैंतालीस और पैंतीस, अस्सी, और ये हो गया एक सौ अस्सी डिग्री। टोटल मिला के एक सौ तीन सौ साठ डिग्री हो गया ना दोस्तों। मैं कहना ये चाहता हूं कि टोटल तो तीन सौ साठ डिग्री ही है, ठीक है। अब उसने बोला क्या, अब उसने बोला क्या, उसने बोला कि फुटबॉल पे हुआ है तुम्हारा नौ हजार रुपये खर्च, तो तुम्हें पता है फुटबॉल का मतलब ये पैंतालीस डिग्री, तो जो पैंतालीस डिग्री है वो उसकी वैल्यू है आपकी नौ हजार रुपया। तो आपसे पूछा गया कि सारे के सारे स्पोर्ट्स में मिला के कितना खर्च हुआ है। अरे भाई तो सारे के सारे स्पोर्ट्स का एंगल कितना बनेगा, सौ डिग्री, एक सौ साठ डिग्री, बीस डिग्री, पैंतीस डिग्री, पैंतालीस डिग्री, सबको जोड़ दो तो तीन सौ साठ डिग्री बनेगा। तो पैंतालीस डिग्री की वैल्यू है आपकी नौ हजार, तो तीन सौ साठ डिग्री क्या होगी, तो क्या करोगे, नौ हजार को आप पैंतालीस से डिवाइड कर दोगे, तीन सौ साठ से मल्टीप्लाई कर दोगे, ये कटा एक से, और ये कटा मेरा आठ से, <clears throat> ठीक है, एट नाइन जा सेवेंटी टू थाउजेंड आ जाएगा जवाब, ठीक है, सेवेंटी टू थाउजेंड आ जाएगा जवाब, सेवेंटी टू थाउजेंड सेवेंटी, ये रहा मेरा सेवेंटी टू थाउजेंड। हो गया सॉल्व, है ना? आसान था, मुश्किल लगा नहीं ना? ठीक है, अरे बहुत समझदार बच्चे आप लोग। तो अगला सवाल और, अगला सवाल थोड़ा सा बदलते हुए मैं, है ना, बदलाव किस बात का, आपको ये सवाल दोस्तों मेरे करने से पहले खुद कर लेना है। मैं आराम से बताते रहूंगा, लेकिन आपको ये सवाल मेरे समझाने से पहले खुद ही अटेम्प्ट करके सॉल्व कर देना है। सॉल्व कीजिए, ठीक है। इसमें क्या बोला गया है कि परसेंटेज में आपको अलग अलग खर्चे दे रखे हैं किसी बुक को छापने के लिए। कुछ कुछ याद है, अभी थोड़ी देर पहले भी ऐसे ही कुछ कहा था, है ना। किसी बुक को छापने के लिए जो खर्चे दिए हैं वो बता रखे हैं। आपसे पूछा गया है, पहला सवाल है, पहला सवाल ही है आपका कि ये बताओ, हाँ ये बताओ जो केंद्रीय एंगल, सेंट्रल एंगल, जो केंद्रीय कोण बनेगा जो रॉयल्टी के कारण, है ना, रॉयल्टी कहाँ है दोस्तों, ये एक तो देख लो, देख, किसी को देखना हो कि टोटल मिला के सौ परसेंट होता है क्या, देख लो, पंद्रह परसेंट, दस परसेंट, पच्चीस परसेंट, पच्चीस पच्चीस, पचास, पचास हो गया, और बीस बीस दस पचास, सौ परसेंट है ना, ठीक है। अब देखो रॉयल्टी कहाँ है, रॉयल्टी ढूंढो, रॉयल्टी कॉस्ट कहाँ है, ये रहा पंद्रह परसेंट, ठीक है, ये रहा तुम्हारा पंद्रह परसेंट। तो साफ सी बात है, आपको पता है कि एंगल निकालना है तो भाई सौ परसेंट का मतलब होता है मेरा तीन सौ साठ डिग्री, और तुमने यहाँ बोला है रॉयल्टी का एंगल बताओ, तो मतलब पंद्रह डिग्री की वैल्यू बतानी है। तो पंद्रह डिग्री की वैल्यू कितनी, पंद्रह परसेंट की कितनी वैल्यू होगी, तो तीन सौ साठ अपॉन में कर देना सौ इंटू में कर देना पंद्रह, ठीक है। ये जीरो से जीरो कटा, <clears throat> दो से काटा तो ये अट्ठारह, दो से काटा तो ये पाँच, पाँच से काटा तो ये तीन, एटीन थ्री जा आपका हो गया दोस्तों फिफ्टी फोर डिग्री। लो <clears throat> था ना आसान, बहुत बेहतरीन तरीके से कर रहे हो, इसी तरह समझते जाओ। एक और करवाऊंगा मैं ग्राफ का, जैसे कि बताया ना, ये वाले ग्राफ जो है ना, इसका अगली क्लास, कल की क्लास में ये वो करवा दूंगा कि इसको कैसे करते हैं। आप इस बार एंगल वाले समझ गए होंगे कैसे एंगल वाले लिखते हैं, इसी तरह से हो सकता है। ग्राफ का मतलब ही है दोस्तों कि आपको सारा का सारा डाटा प्रेजेंट करके दे रखा है, किसी भी प्रकार की कोई डरने की आवश्यकता नहीं है, और कोई हो भी तो हम किस लिए हैं, है ना, दिक्कतों को सॉल्व करने के लिए। चलिए, तो ये सवाल भी हो गया, अगले सवाल पे आते हैं। देखो मैंने हटा दिया, पॉज करना, सवाल को सॉल्व करना खुद ही, ठीक है। अब देखो, अब थोड़ा सा विचलित करने वाला आएगा। हम्म। क्या कह रही है, अगर पचपन हजार कॉपियां पब्लिश हुई और ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो था उन पे 82,500 रुपये का आया था। ठीक है, आने जाने का जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट था वो आपका 82,500 का आया था। तो पूछा गया है then the selling price of book so that the publisher can earn a profit of 25%। ठीक है, आपको समझना है पूरा खर्चा मिला के। ठीक है, 25% मुनाफा भी कमाना है, है ना। पहले तो मुनाफा समझो, पहले तो कॉस्ट प्राइस निकालते हैं, है ना। पहले उसने बोला कि selling price of a book of the book, एक किताब के निकालनी है ना। पहले समझो, ये थोड़ा घुमा फिरा के तीन चार कॉन्सेप्ट लगा के सवाल तुमको पूछ रहा है, पूछ रहा है तो हम कौन सा भग रहे हैं भाई। ये समझो कितनी कॉपीज हैं, 55,000। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कितना है भाई हमारा, 82,500। कहाँ है ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट, ये रहा, ये मिल गया हमें। तो क्या मेरा जो कुल खर्चा है, है ना, कुल खर्चा कितना है भाई, 10% जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बोला उसने वो किसके बराबर है, 82,500 के बराबर है। लेकिन पूरा का पूरा खर्चा मिला के देखो, सबको जोड़ो तो, सबको जोड़ो, सबको जोड़ो तो आएगा कितना, 100%। तो 100% की वैल्यू कितनी, टोटल खर्चे कितने आई, 5500 किताब कॉपी छापने के लिए। तो 100% हो जाएगा दोस्तों हमारा, इसी के पीछे एक जीरो बढ़ा दूंगा तो आ जाएगा ना। यार इतना तो समझदार हो, नहीं तो निकालने आप। 8,25,000 ये टोटल खर्चा आ गया आपका, किसका, 5500 कॉपीज छापने का। अब आपको क्या करना है कि एक कॉपी का कितना आया ये निकाल लो। तो 5500 कॉपीज का इतना है, है ना, 5500 कॉपीज का इतना खर्चा आया, तो एक कॉपी का पैसा कितना आया दोस्तों, तो eight two five triple zero upon में कर दो 5500, 55 का प्यार, ठीक है, जीरो से जीरो कटा। अब देखो 5 से भी कट रहा, 5 से कटा तो 11, 5 से कटा तो ये फाइव वन जा फाइव, सिक्स जा थर्टी, अरे लो ये तो इससे ही कट गया, 11 से काटा इलेवन वन जा और ये आपका फाइव जा, ठीक है। अरे कोई जीरो रह गया क्या, हाँ वन सिक्स फाइव जीरो डेढ़ सौ, ठीक है दोस्तों। तो भाई आहा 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 आहा, ठीक है। तो भाई एक किताब की कीमत कितनी आई, मतलब एक किताब हमारी डेढ़ सौ रुपये में छप रही है, मतलब पूरा खर्चा आ रहा है। लेकिन उसने बोला 25% मुनाफा भी चाहिए, तो क्या करोगे, इस डेढ़ सौ पे 25% मुनाफा और जोड़ दो। 25% कितना आएगा डेढ़ सौ का, 25% निकालोगे डेढ़ सौ पचहत्तर सत्ताईस थर्टी निकाल लेना यार। 25% का क्या मतलब, 25 अपॉन में 100 इंटू में आपका डेढ़ सौ, ये आ गया मेरा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव रुपीज़। तो इतना मुनाफा भी चाहिए भाई, इतने किताब है और इतना मुनाफा भी चाहिए, तो दोनों को जोड़ दो, सेलिंग प्राइस मिल जाएगा, है ना। विक्रय मूल्य पूछ रहे हैं आपसे, तो इन दोनों को मैंने जोड़ दिया, देखो मैं समझ रहा हूँ ये स्क्रीन पे पढ़ा रहा हूँ तो थोड़ा सा हो सकता है आप लोग वो कर जाओ, लेकिन आप लोग डाउट पूछना है, खुल के पूछना, ठीक है। हम लोग हैं ही किस लिए, आपके डाउट बताने के लिए। तो एक बार इसको नोट कर लीजिए, पॉज कर लीजिए। इसलिए मैंने सवाल ऐसा लिया कि जिसमें थोड़ा कंफ्यूजिंग हो। देखो इसमें सेलिंग प्राइस, अच्छा हाँ एक और बच्चे हमसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि सर ये सिंपल इंटरेस्ट वाला क्वेश्चन जल्दी करवा दीजिए, ये नंबर सिस्टम है जो थोड़ा रोक दीजिए। ठीक है, मैं आप समझ गया, नंबर सिस्टम को मैं यहीं रोक दूंगा, आगे थोड़ा कंप्लीट करवाऊंगा। उससे पहले मैं आप लोगों के लिए जैसा आपकी डिमांड रहेगी सिंपल इंटरेस्ट का टॉपिक फिर करवा लूँगा करवाऊंगा और उसके बाद आपका प्रॉफिट एंड लॉस ये सब चीज़ें करवा लूँगा, क्योंकि आप लोगों का डिमांड आ रही थी ना, ठीक है। और जो लोग कह रहे हैं कि सर Time एंड वर्क, समय और कार्य नहीं हुआ, तो आप ऐसा कीजिए, प्लेलिस्ट में जाइएगा आप, ठीक है, प्लेलिस्ट में जाइएगा और प्लेलिस्ट में मैंने Time एंड वर्क का बना रखा है, और वहाँ पे क्या है, भले ही सवाल इंग्लिश में आए लेकिन मैंने हिंदी में भी समझा रखे हैं उनको अच्छे से, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी किसी को। आए तो हम है ना, किस लिए हैं हम, है ना, है ठीक है। तो <clears throat> ये भी हो गया आपका, अब इसको आप खुद कीजिएगा। अगला सवाल देखते हैं, ठीक है। अगला सवाल क्या कहता है, if a certain quantity of books the publisher has to pay rupees as a printing cost. मतलब कुछ किताबें हैं और जो पब्लिशर है उसको तीस हजार छह सौ रुपये जो है वो क्या देना है, वो प्रिंटिंग कॉस्ट देना है। प्रिंटिंग कॉस्ट पकड़ो पकड़ो पकड़ो, ये रहा ये रहा ये रहा, यही इसका मतलब बीस परसेंट का वैल्यू दे रहा है। Then the amount of royalty cost we paid for this books is, ठीक है, आपसे बोला गया कि प्रिंटिंग कॉस्ट में उसने इतने रुपए दिए हैं, तो बताओ रॉयल्टी में कितने दिए होंगे। रॉयल्टी क्या है, ये रहा, देखो देखना पड़ेगा पंद्रह परसेंट। तो आपको समझना है कि बीस परसेंट जो उसने दिए हैं, बीस परसेंट की वैल्यू है दोस्तों आपकी तीस हजार छह सौ रुपये। रॉयल्टी कॉस्ट पूछा है आपसे, तो रॉयल्टी कॉस्ट मतलब पंद्रह परसेंट की वैल्यू बता दो, तो पंद्रह परसेंट क्या होगा हमारा, तीस छः सौ अपॉन में बीस इंटू में पंद्रह, बस यही करना है। चलो करते हैं, जीरो से जीरो कटा, दो कटा, एक से ये कटा, एक पाँच तीन जीरो। अब इसको पंद्रह से गुना करो, फिफ्टीन जीरो, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव का five carry on four, fifteen five जा seventy five, nine carry on seven, fifteen one जा फिफ्टीन, और ये हो गया two two nine five zero. Answer है ये रहा आंसर, ठीक है। तो देखो एक मुश्किल सवाल भी लिया था लेकिन हो गया, इसलिए मैंने लिया कि आप अच्छे समझ सको। देखो इसमें कुछ नहीं है, आपको बस ये पता होना चाहिए परसेंटेज का मतलब क्या है, क्यों है। जो डाटा दे रखा है उसी डाटा को उठा लो, जो डाटा दे रखा है ना उसी डाटा को उठा लो, चीज हो जाएगी, है ना, अच्छे से हो जाएगी। ये हो गया। चलिए अब रॉयल्टी ऑन अ बुक, Is less than printing cost by, ठीक है, रॉयल्टी कॉस्ट कितना है आपका पंद्रह परसेंट, यही ले लो। अब उसने बोला प्रिंटिंग कॉस्ट कितना है, प्रिंटिंग कॉस्ट पकड़ो, प्रिंटिंग कॉस्ट बीस परसेंट। तो आपसे पूछा गया है प्रिंटिंग कॉस्ट से रॉयल्टी कॉस्ट कितना कम है। अरे भाई ये बीस परसेंट है, ये कितना परसेंट है, पंद्रह परसेंट है, कितना कम है, पांच कम है। लेकिन कितने पे पूछा है, प्रिंटिंग कॉस्ट पे से कितना कम है, तो प्रिंटिंग कॉस्ट नीचे आ जाएगा अपॉन में आपका बीस। तो प्रिंटिंग कॉस्ट से रॉयल्टी आपका जो है कितना कम है, पंद्रह में पाँच, पाँच या पाँच कम है, हम्म, कितना परसेंट कम है, पाँच अपॉन में ये कर देंगे एक से। अच्छा प्रतिशत निकालना है, सौ से गुना भी करोगे, एक बटे में चार, चार कटा आपका, तो ये आ गया पच्चीस, तो पच्चीस परसेंट। बचपन का प्यार, ठीक है, हो गया। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की क्लास। आप लोगों को दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत ही थैंक यू, ठीक है, बहुत ज़्यादा ही थैंक यू। और आप लोग दोस्तों प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब है ना ज़रूर करवाइए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए ताकि हमें अच्छा लगे। आप बहुत समझदार लोग हैं, बहुत ही प्यारे लोग हैं आप। सो अगली क्लास में फिर मुलाकात होगी, लेकिन तब तक आप प्रैक्टिस करते रहिए, as much practice as you can, है ना। Practice makes a man perfect, but perfect practice makes a man more perfect, ठीक है। All the best from my side. हम इसमें मिलते रहेंगे और सवालों के साथ और आते रहेंगे, मेरी क्लासेस चलती रहेंगी। तब तक के लिए bye, good bye, take care. और डेंगू से बच के रहना यार, मच्छर बहुत दिक्कत दे सकते हैं। आपके एडमिट कार्ड भी आ चुके हैं, ध्यान रखना इसको। All the best, bye bye, take care.